Hello guys, hello and welcome to my channel. कैसे हैं आप लोग? दोस्तों, आज का टॉपिक बहुत इम्पोर्टेंट, क्योंकि अक्सर ये सवाल कई बार आता है कि समझ नहीं आता। जब आप लोग मेरे पास आते हैं तो बोल रहे हैं, पूछ रहे होते हैं कि क्या हील करना है, हमें क्या हील करने की ज़रूरत है एंड कैसे और कितनी हीलिंग। ठीक है, सो उसी पे आज थोड़ी सी बात करते हैं कि जब आपको समझ नहीं आ रहा होता कि आपको क्या हील करना है। ओके, सो एक बात बोली जाती है, ठीक है, कि always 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 trust your intuition, because जैसे जैसे आप इनर वर्क करके मैच्योर होते जाते हैं ना, your intuition is always telling you कि यहाँ पे आपको काम करने की ज़रूरत है। ठीक है, समटाइम्स आपका ट्विन आपको किसी बात में इशारा दे देगा, ठीक है, कि आपको कहाँ पे हीलिंग करने की ज़रूरत है, या समटाइम्स जो आपके सर्कमस्टांसेस चल रहे होते हैं वो आप अगर थोड़ा सा डीपली जाके उसको इंट्रोस्पेक्ट करेंगे तो आपको खुद पता लग जाएगा कि आपको किस जगह पे और हीलिंग करने की ज़रूरत है। एक बात तो ये। सेकंड बात, अगर फिर भी आपको समझ नहीं आ रहा है कि आपको क्या हील करना है या क्या हील करना चाहिए, तो और आपको फील हो रहा है, क्योंकि मेरे साथ ऐसा होता था कि मुझे फील होता था कि ठीक है, कुछ हीलिंग की ज़रूरत है, ठीक है, वो नीड हमें खुद ही महसूस हो जाती है कि कुछ ना कुछ हील करना है, कोई पार्ट जो हील करना है अनहील्ड रह गया है, बट वो क्या है। समटाइम्स ऐसा भी होता था। तो उस टाइम पे एंजल्स प्रेयर करनी है, एंजल्स को प्रे करना है कि वो हीलिंग में आपका हेल्प करें, आपको गाइड करें कि आपको क्या चीज़ को हील करने की ज़रूरत है। ठीक है, एंड आर्च एंजल राफेल जो कि हीलिंग के एंजल हैं, उनको प्रे कर सकते हैं आप, या फिर ओवरऑल जो है आर्च एंजल माइकल को आप प्रे कर सकते हैं। वो तो सभी चीज़ों के हैं एंजल, तो वो हर टाइप से ओवरऑल हेल्प आपकी करते हैं। ठीक है, और आर्च एंजल माइकल जो है, वो राफेल जो हैं, वो स्पेसिफिकली हीलिंग वगैरह के एंजल हैं, तो वो आपको पूरी पूरी गाइडेंस प्रोवाइड कराएँगे कि आपको कैसे और अब क्या चीज़ जो है वो हील करनी है। So you can ask for angel guidance. ठीक है, एंजल गाइडेंस के लिए आप मांग सकते हो।
ओके, और आप यहाँ पे आपको कुछ ही टाइम में मान लीजिए चौबीस घंटे के अंदर अंदर या एक या दो दिन के अंदर अंदर आपको साइन मिल जाएँगे कि आपको किस चीज़ को हील करना चाहिए। और फिर आप जब उस पर जाके वर्क करते हैं तो समटाइम्स ये क्वेश्चन भी आता है कि कैसे पता लगे कि वो चीज़ हील हो चुकी है। ओके, सो आपको हील होने का पता ऐसा लगता है कि एक तो जब आप करते जाते हैं करते जाते हैं ना, जैसे मान लीजिए आप फॉरगिवनेस कर रहे हैं या फिर आपको हाँ फॉरगिवनेस के थ्रू आप मान लीजिए कर्मा रिलीज़ कर रहे हैं, तो आपको वो वाला जो फील्ड है ना जहाँ हैवीनेस फील हो रही थी और आपको उसकी नीड फील हो रही थी, तो एक स्टेज ऐसी आ जाती है जब हीलिंग हो हो रही होती है, हो रही होती है, हो रही होती है, तो स्लोली स्टेज ऐसी आने लग जाती है कि जहाँ पे आपको वो ज़रूरत कम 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 फील होने लग जाएगी। आपको खुद ही फील होने लग जाएगा कि वहाँ पे आपका उस चीज़ को फिर करने का मन जो है वो कम होने लग जाएगा। आपको खुद ही पता लगने लग जाएगा कि आप वो वाला जो टेक्निक आप उस टाइम पे कर रहे होंगे, जो हीलिंग आप उस टाइम पे कर रहे होंगे, उससे आपका ध्यान अपने आप ही हटने लग जाएगा। तो it is a strong indication कि आपका वो पार्ट अब हील हो रहा है, अब उसको उतना ज़्यादा वर्क की ज़रूरत नहीं है उस जगह पे, ठीक है। सो इस टाइप से आपको हीलिंग करनी है। ऑलवेज आपको हेल्प प्रोवाइड की जाती है क्या हील करना है उसके लिए भी, एंड कब हील हो चुका है उसके लिए भी आपका इंट्यूशन आपको गाइड करता है। ओके, एंड क्योंकि उस टाइम के लिए वो हीलिंग हो चुकी है, ये इंडिकेशन आपको मिलेगा, ठीक है। बाकी तो आपको भी पता है कि हीलिंग तो हमेशा चलती रहती है, क्योंकि हम यहीं रहते हैं, कोई ना कोई ब्लॉक हमारा कई बार घूम के भी वापस आ जाता है हमारे, कई बार हमको उस चीज़ की फिर से ज़रूरत फील होने लग जाती है उस पार्ट को हील करने की, तो ये सब तो चलता रहता है। लेकिन ये सिर्फ मैं आपको तब बता रही हूँ जब आप कोई चीज़ को हील कर रहे हैं एंड उस टाइम पे आपको कैसे पता लग सकता है कि वो पार्ट आपका हील हो चुका है। तो आपको वो क्लियर इंट्यूशन आएगी, आपका वो ज़्यादा वो वाली चीज़ को करने का मन नहीं करेगा, वो वाली टेक्निक को जो आप उस पार्ट को हील करने के लिए लगा रहे हैं, ठीक है। तो समझ जाइएगा कि धीरे धीरे वो पार्ट जो है वो आपका हील हो रहा है। ओके, सो हीलिंग को लेके जब आप मेरे पास आते हैं तो बहुत सारे यही क्वेश्चंस होते हैं कि मैम समझ नहीं आता किसको हील करें, क्या ब्लॉक है, कैसे पहचानें, ठीक है। सो अगर आपको कहीं से भी कोई और इंडिकेशन नहीं मिल रहा है, खुद से समझ नहीं आ रहा है, तो you can ask for the angelic help, angel से हेल्प के लिए मांग सकते हो आप, ठीक है। So this was the video, thank you so much, bye.